हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Puneet Jain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो यहां पर जीएसटी में लेटेस्ट जजमेंट को लेकर है। ऑनरेबल कोर्ट ने यहां पर जो है 32 लैक्स के जीएसटी डिमांड ऑर्डर को क्वैश किया है। असेसी को काफी बड़ी रिलीफ यहां पर प्रोवाइड की गई है। ऑनरेबल दिल्ली हाई कोर्ट का जजमेंट है। यहाँ पर जो है कोर्ट ने क्या फैक्ट्स कंसीडर किए, इसमें इस वाले केस में क्या क्या पॉइंट्स थे, वीडियो पूरा ध्यान से समझिएगा। हो सकता है कि ये केस जो है आपके सिमिलर केस से मैच होता हो, तो उस केस में जो है आप इस वाले जजमेंट की हेल्प से अपने जो भी नोटिस या ऑर्डर को क्वैश करा सकते हैं। वीडियो को पूरा ध्यान से समझिएगा। यहाँ पर जो है पेटिशनर ने पिटिशन फाइल की, उन्होंने कहा कि सर उनके पास जो है एक नोटिस आया था जीएसटी में जिसमें डिमांड लगाई गई थी। डिमांड ऑर्डर जो है वो अप्रोक्सीमेटली 32 लैक्स का था यहाँ पर, ठीक है, ये पर्टिकुलर अमाउंट है, इसमें पेनल्टी भी इंक्लूड थी। और जो ये ऑर्डर पास किया गया था ये सेक्शन 73 में किया गया था। उससे पहले नोटिस भी आया था, नोटिस का जो है नोटिस के बाद जो है फिर ये ऑर्डर पास कर दिया गया। देख रहे होंगे आप ये अप्रोक्सीमेटली लास्ट डेट पे किया गया, जबकि थर्टी फर्स्ट दिसंबर लास्ट डेट थी, तो उससे एक दो दिन पहले ही ऑर्डर पास किए गए हैं। तो ऐसे काफी सारे ऑर्डर्स पास हुए हैं जिनमें काफी सारी जो है वो डिमांड जनरेट कर दी गई है, उसमें काफी सारी प्रॉब्लम्स भी हैं। कुछ केस में तो क्या है कि जो आपके सबमिशन उनके उनको कंसिडर नहीं किया गया, कुछ केस में कंसिडर तो किया गया लेकिन प्रॉपरली उन पर ध्यान न देते हुए फिर भी आपके अगेंस्ट ऑर्डर पास कर दिए गए। तो इस टाइप के जो केसेस हैं उनके लिए दो रेमेडीज हैं, या तो आप रेक्टिफिकेशन में जा सकते हैं सेक्शन 161, या फिर जो है आप 107 में जो है अपील भी फाइल कर सकते हैं। दोनों के लिए मैंने सेपरेट वीडियो अपलोड किए हुए हैं, आप वीडियो जरूर देखिएगा। अभी पहले यहाँ पर इस वाले केस में समझ लीजिए क्या फैक्ट्स थे। अब यहाँ पर जो पेटिशन की तरफ से लर्न काउंसिल है उन्होंने कहा कि सर हमने जो है थर्टीन ऑफ दिसंबर को सबमिट किया था रिप्लाई, ठीक है, तो उन्होंने ये चीज यहाँ पर प्रॉपरली जो है वो सबमिट की। ऑनरेबल कोर्ट ने इसको कंसीडर भी किया कि बताइए क्या डिटेल रिप्लाई आपने सबमिट किया। To the show cause notice however the impugned order, जो इम्पंज ऑर्डर पास हुआ है उसमें कंसीडर नहीं किया गया। लेकिन इनको ऐसा कैसे लगा कि कंसीडर नहीं किया गया, तो यहाँ पर इसमें यूनिक क्या है कि वो जो एक्सट्रैक्ट है वो भी यहाँ पर दिया गया है। The reply submitted by the petitioner and is a cryptic order which merely records that the reply was found not satisfactory. ठीक है, उन्होंने कहा कि ये, ये जो रिप्लाई आपने सबमिट किया है सेटिस्फैक्ट्री नहीं है। A perusal of the show cause notice issued by the department has given specific details of alleged under declaration of output tax. उन्होंने कहा कि जी आपने जो आउटपुट टैक्स कम दिखाया है और जो आईटीसी है वो ज्यादा क्लेम कर लिया। Under declaration of ineligible ITC and ITC claim from cancel dealer, आपने जो इनएलिजिबल आईटीसी को भी क्लेम किया हुआ है और आपने जो है कैंसिल डीलर से भी आईटीसी लिया हुआ है। Return defaulter and tax note payers. To the said show cause notice detailed reply was furnished by the petitioner. Petitioner ने जो ये कहा कि उन्होंने जो है प्रॉपरली सबमिट किया गिविंग फुल डिस्क्लोजर्स।
फिर भी जो इम्पंज ऑर्डर पास हुआ है, मैं यहाँ पर ये नरेशन लिखी गई कि record that the reply uploaded by the taxpayer is not satisfactory is merely it's merely state that, उसमें क्या लिखा गया, neither the taxpayer nor their representative appeared for personal hearing. उन्होंने पहले ही ये यहाँ पर लिखा कि ना तो टैक्स पेयर आए ना ही उनके रिप्रेजेंटेटिव आए पर्सनल हियरिंग के लिए। Despite giving sufficient opportunity, DRC zero seven से पहले दो तीन रिमाइंडर भी यहाँ पर भेजे जाते हैं। Therefore the undersigned is left with no option but to issue, ये यहाँ पर गलत लिखा हुआ है, ये है DRC zero seven. On the basis of reply and documents available on the portal, जो डॉक्यूमेंट्स पोर्टल पर है उसके बेस पर हम जो है यहाँ पर डिमांड ऑर्डर जनरेट कर रहे हैं। And whereas on examination of the replies documents furnished by the taxpayer, it has been observed that since the reply is devoid of merits without any justification or proper reconciliation. उन्होंने कहा कि जी आपका जो रिप्लाई है उसमें जस्टिफिकेशन भी नहीं है और प्रॉपर रिकंसिलेशन भी नहीं है। The demand raised in show cause notice DRC zero one is hereby upheld along with penalty. तो उन्होंने कहा कि ये डिमांड जो है कंफर्म करते हुए डिमांड ऑर्डर पास किया जाता है डीआरसी जीरो सेवन में। The proper officer has opined that the reply is unsatisfactory. The observation is in impugned order, जो ऑब्जर्वेशन है वो इसके अगेंस्ट में जो इम्पंज ऑर्डर आया है is not sustainable for the reason that the reply filed by petitioner is detailed reply. Honourable court ने कहा कि जो यहाँ पर ये सबमिट कर रहे हैं और जो पोर्टल पर सबमिट हुआ है वो एक डिटेल्ड रिप्लाई है। अगर आप यहाँ पर ये लिख रहे हैं ये जो रिप्लाई है ये जस्टिफाइड नहीं है तो आप इनको बताइए। Proper officer had to at least consider the reply on merits and then form an opinion. उसके बाद उनको ओपिनियन देनी चाहिए थी कि एक्सप्लेनेशन क्या सफिशिएंट नहीं है। He merely held that no proper reply explanation has been received, which show that the proper officer has been overlooked. ठीक है, उन्होंने कहा कि ये इन्होंने सही तरीके से कंसिडर नहीं किया हुआ है। फिर उसके बाद ये सबसे जरूरी इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, तो यहाँ पर मार्क कीजिएगा, the proper officer was of the view that, अगर प्रॉपर ऑफिसर को ऐसा लगता था कि ये जो रिप्लाई है इनकम्प्लीट है तो वो फर्दर डिटेल्स रिक्वायर्ड कर लेते। वो जो डिटेल्स है वो पेटिशन से ली भी तो जा सकती थी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। ये जो रिकॉर्ड्स आप दिखा रहे हैं उसके बेस पर ऐसा लग ही नहीं रहा है कि प्रॉपर ऑफिसर ने उनसे फर्दर कहा है कि आप ये डॉक्यूमेंट सेटिस्फैक्ट्री नहीं है, मुझे फर्दर डॉक्यूमेंट दिखाइए। मतलब उनको उनकी बात कहने का जो है वो मौका नहीं दिया गया। It reply to clarify its reply और फर्निश फर्दर डॉक्यूमेंट्स। अगर Documents प्रॉपर नहीं थे, सफिशिएंट नहीं थे, तो फर्दर Documents लेने की रिक्वायरमेंट थी। In view of the above the order can not be sustain. इसके बाद जो है Hon'ble Court ने ये फैक्ट्स कंसिडर करते हुए यहाँ पर जजमेंट दिया और जो ये ऑर्डर पास किया गया था इसको क्वैश कर दिया। एक हैवी अमाउंट की जो है टैक्स इंटरेस्ट और पेनल्टी थी। Order can not be sustain and the matter is liable to be remitted back. और जो ये केस है ये प्रॉपर ऑफिसर को रेमिट बैक किया गया री एडजुडिकेशन के लिए। Accordingly the impugned order is set, uh, set aside, the matter is remitted to proper officer. As noticed herein above, the impugned order records That the petitioner has not furnished the requisite details. Proper officer is direct to intimate. अब यहाँ पर प्रॉपर ऑफिसर को भी ये डायरेक्शन दी गई है कि आप इनको तुरंत बताएँगे कि इन्होंने जो क्या Documents ऐसे हैं जो प्रोवाइड नहीं किए। As may be required to be furnished by the petitioner within a period of one week और वन वीक का टाइम दिया। प्रॉपर ऑफिसर को डायरेक्शन दी गई कि आप इनको बताएँगे कि इन्होंने क्या डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं किए, ऐसा लिखने से काम नहीं चलेगा। On such intimation being given petitioner shall furnish the requisite explanation. उसके बाद ये पेटिशनर की ज़िम्मेदारी है कि वो जितनी एक्सप्लेनेशन Documents मांगे जाएँगे वो सबमिट करेंगे। उसके बाद ये केस जो है री एडजुकेट होगा, उसमें टू वीक्स का टाइम मिला है। और दोनों पार्टी जो है उनके जो भी राइट्स हैं और जो ड्यूटीज है उनको यहाँ पर रिजर्व रखते हुए ये जो जजमेंट है ये पास किया गया है। मतलब प्रॉपर ऑफिसर उसके बाद जो है लॉ के अकॉर्डिंग इसको री एडजुकेट करेंगे। फिर भी ये चीज यहाँ पर ओपन रहती है कि अगर फिर भी ऑर्डर पास कर दिया जाता है अगेंस्ट में तो भी जितनी भी लीगल रेमेडीज है वो अवेल कर सकता है असेसी। तो असेसी के फेवर में ये काफी बड़ा डिसीजन आया है। इसमें यहाँ पर ITC को लेकर एलिगेशन लगाई गई थी और बत्तीस लाख रुपए की यहाँ पर जो डिमांड है उसको क्वैश किया गया। ठीक है, इस टाइप के काफी सारे जजमेंट वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल हैं। जब का आपके अगेंस्ट में कोई भी ऑर्डर पास होता है तो उसमें आपके पास दो रेमेडीज होती हैं, तो आप रेक्टिफिकेशन फाइल करेंगे या फिर अपील करने जाएँगे, क्योंकि आप जो है अपीलेट अथॉरिटी में फाइल करेंगे, रेक्टिफिकेशन जो है एप्लीकेशन फाइल होती है वो तो जुडिशियल ऑफिसर के पास ही जाएगी। तो दोनों के लिए डिटेल्ड वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल हैं। उनके जो फॉर्मेट्स हैं, किस टाइप से रिप्लाई बनाने हैं, Notice के किस टाइप से रिप्लाई करने हैं, उन सबके फॉर्मेट्स जो है आपको वीडियो के लिंक्स में मिल जाएँगे, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। जो टाइम लिमिट है वो उसके अंदर अंदर ही आपको जो है जितनी भी लॉ में रेमेडीज अवेलेबल है GST लॉ में वो अवेल करनी है। टाइम लिमिट जाने के बाद जो है आप कोई भी रेमेडी अवेल नहीं कर पाएँगे और जो डिमांड ऑर्डर है उसके अगेंस्ट में फिर आपको डिमांड को जमा ही करना पड़ेगा। तो बेटर है कि जो भी आपके अगेंस्ट में Notice आते हैं या जो भी Notice आ रहे हैं उनका प्रॉपरली रिप्लाई सबमिट करें। दूसरा, जहाँ पर कोई ऑर्डर पास हो जाता है तो उसके लिए जो भी रेमेडीज अवेलेबल हैं, जैसे अगर आप जो है अपील करना चाहते हैं, रेक्टिफिकेशन फाइल कराना चाहते हैं वो करें। अगर आप रिट पिटिशन में जाना चाहते हैं तो आप रिट पिटिशन भी फाइल कर सकते हैं। ये था लेटेस्ट वीडियो। चैनल का जो पर्पज है फुल्ली एजुकेशनल है, तो चैनल को सब्सक्राइब करें ना करें, वीडियो जरूर देखें। ये वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।